नमस्कार आप देखने किस्सा गोई और मैं हूँ आपके साथ राजेश कुमार आज बात करेंगे बिहार के पहले और एक मात्र महिला मुख्यमंत्री की वेप सिरीच महरानी में रानी भारती के मुख्यमंत्री बनने का दृष्ष जस तरीके से फिलमाया गया है वो आपको अती नाट किया लगा होगा लेकिन आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि बिहार के पुरो मुख्यमंत्री राबडी देवी के सीयम बनने की कहानी भी इस से अलग नहीं है जब चारा घोटाला मामले में लालू प्रसाद के खिलाब चार शीट दाखिल हो गई तो ये तै हो गया कि देर सवेर उन्हें जेल जाना पड़ेगा साथी मुख्यमंत्री पत से इस्तीफा भी देना पड़ेगा यहीं से पटकथा लिखी गई बिहार के पहले महिला मुख्यमंत्री की जिहां तारीक थी 25 जुलाई 1997 जब राबडी देवी ने पहली बार बिहार के मुख्यमंत्री पत की शपत लिए ततकालिन राजिपाल एयार किद्वई ने राबडी देवी को पद और गोपनियता की शपत दिलाई यह कैसा फैसला था जो आसानी से हजम होने वाला नहीं था ना तो पार्टी के पुराने नेता इसके लिए तयार थे और नहीं विपक्ष को सियासी धुरंधर लालू के सुदाव का जरा भी अंदेशा था बताया ये भी जाता है कि खुद राबडी देवी भी इसके लिए तयार नहीं थी बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में पदभार सम्हालने से पहले राबडी देवी ने खुद को अपने घर तक सीमित कर रखा था अपने परिवार तक समेट रखा था बच्चों की देखभाल ही उनका एक मातर काम था कहते हैं कि मुख्यमंत्री आवास में रहते हुए भी राबडी देवी बिहार के ग्रामीन अंचल की आम महिलाओं का पृतने धित्व करती थी उस वक्त अखबारों में बड़ी बड़ी पत्रिकाओं में इसे लेकर कई लेक भी लिखे गए थे लेकिन सियासत के अनिश्चेताओं ने राबडी देवी को एक घरेलू महिला से बिहार का मुख्या बना दिया 1990 में जब जनतादल बिहार की सबसे बड़ी राजनितिक पार्टी बनकर उभरी तो मुख्यमंत्री के तीन दावेदार सामने आए पहले थे रामसुंदर दास जिनके सिर पर प्रधान मंत्री विश्वनात प्रताप सिंग का हाथ था और दूसरे थे रगुनाज जा जिन पर दिगज समाजवादी चंदर शेखर की छतर चाया थी इन दोनों सुर्माओं के बीच लालू प्रसाद को रेस जीतनी थी लालू प्रसाद इस त्रिकोणिय संगर्ष में काम्याब रहे सत्ता की कुर्सी उन्हें बहुत मुश्किल से मिली थी वेसे युही गवाना युही खोना नहीं चाहते थे जब उन्हें लगा कि अब वक्त आ गया है कि उन्हें मुख्यमंत्री पत से इस्तिफा देना ही होगा तो उन्होंने अपने उत्तराधिकारी के तौर पर राबडी देवी का चैन कर लिया लालू प्रसाद चाहते तो अपनी पार्टी के किसी वफादार सिपाही को मुख्यमंत्री बना सकते थे ऐसा करने पर वो फौरी तोर पर महान नेता भी हो जाते और कई मौकों पर राबडी देवी की वज़से हो रही आलोचनाओं से भी बच जाते लेकिन सियासत के माहिर खिलाडी लालू प्रसाद ये अच्छी तरीके से जानते थे कि मुख्यमंत्री की कुरसी ही ऐसी है जिसमें अपने अलावा और किसी पर भरोसा नहीं किया जा सकता है हलाकि सबसे अच्छी बात ये रही कि लालू प्रसाद की पार्टी के कई सिपह सालार लालू प्रसाद के फैसले के साथ मजबूती से डटे रहे उन नेताओं में रगवन्श बावू, जगदानन सिंग, अब्दुलबारी सिद्ध की और रामचंद्र कूरवे जैसे दिगज थे जो लालू प्रसाद के हर फैसले में छाया की तरह उनके साथ खड़े थे और इस घटना के करीब 16 सालों के बाद जीतन राम मांचीन नेतीश कुमार को सियासी धोखा दे कर ये साबित कर दिया कि राबडी देवी को सियम बनाने का लालू प्रसाद का फैसला सियासी तोर पर कितना प्रासंगिक था शुरुआत में राबडी देवी को नई जिम्मेदारियों के बीच एड़जस्ट करने में थोड़ी दिक्कत हुई काफी तकलीफ हुई वे सियम आफिस नहीं जाती थी विधान सभा की कारेबाही से भी बसती थी लेकिन धीरे धीरे हालात ने उन्हें इन सब चीजों का अभ्यस्त बना दिया लालू प्रसाद चाहते तो जेल से लोटकर राबडी की बजाए खुच सीम बन सकते थी लेकिन उन्हें भी किंग की बजाए किंग मेकर बनने में मज़ा आने लगा राबडी देवी ना केवल सियासत में फिट हो गई बलकि 2000 के विधान सभा चुनाओं में जीत दर्च कर पूरे 5 साल तक कारिकाल चलाया राबडी देवी का जन्म गुपाल गंज में 1956 को हुआ था उन्हें बिहार की पहली और एक मात्र महिला मुख्यमंत्री होने का गौरव हासिल है सत्रह साल की उम्र में 1973 को उनका विवाह लालु प्रसाद यादव के साथ हुआ था राबडी देवी साथ बेटियों और दो बेटों की माँ हैं वे 2014 का लोकसभा चुनाव सारण नर्वाचनक शित्र से हार गई और उसके बाद उन्होंने सीधे चुनाव नहीं लड़ा वे फिलहाल बिहार विधान परिशत की सदस्य हैं और वहां नेता विपक्ष भी है कई बार मीडिया से मुखातिव होते हुए और सदन में अपनी बात रखते हुए वे इस कदर आत्म विश्वास से भर जाती हैं कि एक बार की तो यकीन नहीं होता कि ये वही राबडी देवी हैं जो पहली बार मुख्यमंत्रीपत की शपत लेते हुए लड़ खरा रही थी शब्दों को ढून रही थी कई बार विवादित भयान देने की वज़़ से राबडी देवी सुर्खियों में भी रही लेकिन उनकी अब तक किस सियासत पर अगर गौर करें तो उनकी शैली शालीन ही कही जाएगी कुछ लोग राबडी देवी की तारीफ करते हैं और कुछ लोग उनकी शैली की आलोचना करते हैं लेकिन इन सब से अलग बिहार की सियासत का कोई भी इतिहास बगएर राबडी देवी के मुकमल नहीं होगा तो आज के लिए किस्सा गोई में बस इतना ही और अगर ये कहानी पसंद आए तो लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और अपना कीमती कमेंट हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डालिए तो आज के लिए बस इतना ही नमस्कार